नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो देखिए यहाँ पर एक अपडेट है आपकी Uttarakhand लोक सेवा आयोग की तरफ से, और ये जो अपडेट है आपका एआरओ के एग्ज़ाम को लेकर है। इसमें क्या कहा गया है, बेसिकली आपके एग्ज़ाम डेट को जारी कर दिया गया है। एआरओ का जो एग्ज़ाम था वो 2018 का जो नोटिफिकेशन था उसका जो प्री एग्ज़ाम है वो हो चुका है और उसका रिजल्ट भी आ गया था। अब जो है आपका मेंस एग्ज़ाम होना है और मेंस में इसमें जो मुख्य परीक्षा है यहाँ पर बताया गया है, माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल में सहायक समीक्षा अधिकारी, अनुवादक, टाइपिस्ट और असिस्टेंट लाइब्रेरियन मुख्य परीक्षा 2018। तो ये जो पोस्टें दी गई हैं जिसमें आपको का एआरओ है, अनुवादक, ट्रांसलेटर, टाइपिस्ट और असिस्टेंट लाइब्रेरियन, ये जो चार पोस्टें हैं इस वैकेंसी के अंतर्गत इनका जो मेन एग्जाम है वो होने वाला है। तो जो भी इससे संबंधित कैंडिडेट है इसको देख लीजिए, इसमें डेट दे दी गई है आपकी। बाकी इसको शेयर कर दीजिए सभी के साथ ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए जो भी इससे संबंधित है। एग्ज़ाम डेट क्या है आपके वो मैं दिखा देता हूँ। देखिए पहला जो पोस्ट कोड है वह है आपका सहायक समीक्षा अधिकारी पोस्ट कोड ज़ीरो वन, और ये होगा आपका हरिद्वार में, और जो हरिद्वार सेंटर कोड है या फिर नगर कोड है ग्यारह है, और जो सेंटर कोड है वो है आपका वन ज़ीरो वन। तो ये चीज़ें हैं, इसमें आपका एग्ज़ाम होगा प्रश्न पत्र एक, सब्जेक्ट कोड नाइन्टी वन, दो सौ अंकों का है, तीन घंटे का। ये एआरओ का है, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर का। दूसरा प्रश्न पत्र होगा इनके लिए विषय code ninety two, Hindi language, descriptive होगा दोनों ही, इंग्लिश और हिंदी, दो दो सौ मार्क्स के होंगे और तीन घंटे का होगा। एग्ज़ाम होना कब है वो मैं बताना भूल गया। एग्ज़ाम आपका तीन मई से छः मई दो हज़ार इक्कीस को होगा, यानी कि मई में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। लिखित परीक्षा जो होती है वो उसकी बात है यहाँ पर, तो तीन मई से छः मई को होगा ये। और इसके अलावा जो मुख्य परीक्षा हेतु तिथिवार सत्रहवां परीक्षा कार्यक्रम इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो तीन तारीख को है एआरओ वालों का, एआरओ असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर का। और पहली पाली में या फिर प्रथम सत्र में दस से एक बजे के बीच इंग्लिश लैंग्वेज है। उसके अलावा सेकेंड शिफ्ट या फिर पाली में या फिर सत्र में तीन से छः के बीच आपका हिंदी लैंग्वेज होगा। इसके बाद आता है टाइपिस्ट। टाइपिस्ट की बात करें तो सेम है इसमें हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज, दो दो सौ अंक का होगा, तीन घंटे का होगा, और डेट आपका चार तारीख है, चार मई दो हज़ार इक्कीस, और टाइमिंग वही है, इंग्लिश का मॉर्निंग में कह लीजिए और हिंदी वालों का इवनिंग शिफ्ट होगा। इसके बाद है हिंदी लैंग्वेज का। इसके बाद आपका अनुवादक ट्रांसलेटर पोस्ट कोड जीरो जीरो फोर है जिनका, इसके लिए आपका पेपर वन है डिस्क्रिप्टिव वाला हिंदी लैंग्वेज इंग्लिश और ट्रांसलेशन एंड ड्राफ्टिंग, ये दो पेपर जो हैं ये आपके, अच्छा इसमें भी आई थिंक दो हैं प्रश्न पत्र, एक में दो रहेंगे आपके, जिसमें आपका लैंग्वेज इंग्लिश और हिंदी भाषा, सब्जेक्ट कोड 95, सौ सौ अंक का यहाँ पर दिया गया है। तो कुल मिला के दो सौ ही है टोटल, तीन घंटे का समय इसमें भी रहेगा और ट्रांसलेशन एंड ड्राफ्टिंग तीन घंटे का। इसके अलावा अनुवादक पद हेतु तिथिवार जो आपका डेट बताया गया है वो पाँच मई दो हज़ार इक्कीस, और इसमें भी सेम चीज़ है, दस से एक बजे का होगा पहला शिफ्ट जिसमें प्रथम पेपर यानी फर्स्ट पेपर होगा और दूसरा आपका तीन से छः के बीच।
इसके अलावा आपका जो असिस्टेंट लाइब्रेरियन है, इसमें theory compulsory subject code 97 paper one है आपका डिस्क्रिप्टिव 200 अंकों का तीन घंटे का, और थ्योरी ऑप्शनल वन ऑफ़ थ्री यानी कि तीन में से एक जो होगा आपका थ्योरी ऑप्शनल वाला, वो होगा आपका 200 अंकों का तीन घंटे का। डेट आपका छः तारीख है तो और बाकी जो शिफ्ट है उसमें भी दो रहने वाले हैं आपके, पेपर वन और पेपर टू के। तो ये है एक अपडेट, इसको शेयर कर दीजिए सभी के साथ, और जो भी कैंडिडेट से जुड़े होंगे उनको ये जानकारी मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही, कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।